बिस्मिल्लाहिरह्मान रहीम, असलाम लेकूम विवर्स, वेलकम टू माई चैनल कुकिंग विद रुना तो विवर्स बकराई इद स्पेशल में आज हम बनाने जा रहे हैं बलोची नमकीन गोश्थ जो बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत कम इंग्रीडियन्स इसमें एड होते हैं और इसकी जो ओरिजिनल रेसिपी है मैं आपसे वो शियर करने जा रही हूँ इसमें कोई ज्यादा मसाले एड नहीं होते ये बनाना बहुत ही असान है तो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्ला आहरेमान रहीम विवर्स सबसे पहले मैंने 1kg गोश्थ ले लिया है जिसमें मैंने नमक एड कर दिया है और आप जो चाहे गोश्थ ले सकते हैं जो लोग कुर्बानी नहीं करते हैं उनके हिस्से में जो गोश्थ आता है तो वो अपनी 24 पेस तरह बना सकते हैं नमक एड करने के बाद मैंने 1.5 जग इसमें पानी एड किया है फ्लेम को मैंने हाई रखा है अब मैंने इसको कवर कर दिया जैसे ही इसमें जोश आया तो मैं इसको लो फ्लेम पे रखतूंगी तकरीबन 2 गंटे में ये गोश्थ गल जाएगा गोश्थ गल चुका है और प 3 टेबल स्पून ओईल एड किया है डेर से दो मिनट के लिए हम फ्राइ करेंगे ताकि ओईल का कच्छापन खतम हो जाए आप चाहें तो घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं विवर्स अब इसमें हम 2 टेबल स्पून सुका धनिया आइड करेंगे गोश्थ गलने के बाद 3 से 4 मिनट में ये तयार हो जाता है ज्यादा टाइम फिर नहीं लगता अब जो इसका मेजिक इंग्रीडियन्स है वो है कुटावा अनारदाना टू टेबल स्पून हम इसमें कुटावा अनारदाना इट करेंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है यकीन करें ये बहुत ही मज़े का बनता है तो बलोची नमकीन गोश्ट हमारा तयार हो चुका है जी विवर्स तो कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी बलोची नमकीन गोश्ट जरू ट्राई किजिएगा और आपने देखा कि ये बहुत कम इंग्रीडियन्स में बन जाता है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना और शेयर करना हर गिज नी बुलिएगा इसी के साथ मैं चाहती हूँ आपसे अजाज़त अल्ला आफिस